दुर्भाग की बात है जिस प्रकार से एक राष्ट्र मंदिर का शेवक ही मैं कहूंगा पुजारी ही कहूंगा क्योंकि भारत देश का मंदिर संसत भवन और संसत भवन में वैट्टे वाला वैक्ति पुजारी होगा और पुजारी की इस प्रकार की मनुबृती हो दृष्टी हो मनुभाव हो दुर्भाग की बात है कि देश धर्म से नहीं देश सम्मिधान से चलता है लेकिन हमारा देश धार्मिक है सनातन पध्धती रग रग में कनकर में व्याब्ध है और जिस प्रकार से मैं निवेदन करता हूं अगर आपके मस्जिद में संक चक्र पुष्प कमल्द भगवान की सिबलिंग नंदी ये चीज दिखे तो वो मंदिर ही होगा आपने नहीं तोरा अक्रांताओं अगर विदेशी अक्रमनकारी था चोर था नीच था लुटे रा था वलातकारी था वेविचारी था माता वहिन वेटियों का एजजत लूडता था गुरकुलों को तोरता था हमारे मठ मंदिरों को तोरता था जिसका प्रडाम सरूफ है आयोध्या आप देखिए जहां कर ज ज़का सुने सीता राम सीता राम सीता प्रहां भी जांगे को पागल भी आप बताइए कर मुसल्मानों को आतंक की बनाने का साजिस कर रहे हैं मुसल्मानों को समझना चाहिए और हिंदुस्तान का मुसल्मान समझ भी चुका है हिंदुस्तान का मुसल्मान जागरुक है अब इनके चंगुल में आने वाला नहीं है एक तरब तो कहते हैं बौधिक अस्तर सुधारा मुसलमानों का जिससे इस प्रकार से आतंक बाद का घटना करना आतंक बादी बारदात में अधिकतर मुसलमानों का सामिल होना यह दर साता है कि हिंदुस्तान का मुसलमान सिक्षित नहीं है सिक्षित किया जाए वह इसी जैसे पढ़ा लिखा है वैरिष्टर और देश के जनता ने सदन में बैठा है यह राश्ट्र मंदिर का पुजारी बहुदिक आतंगबादी हो जाए दुर्भाग की बात है इसी के लिए यह सुद्रूम से मुसल्मानों को भरगाया कर अपना रो होनी की जरूरत है यह वही काल नेमी है जो गिरगिट जैसे रंग बदलने वाले लोग है कभी गोली चलाते हैं कभी राम को काल्पिन कहते हैं कभी भाबरी मदी बनना चाहिए जब यह हुजूम जह जह सी राम का लोग लगा कर यह कोई किसी की जात नहीं पूछी है तिलक पार्टी का एजेंट्रे नहीं है इनका सर्दा है अस्था है विस्तवास से पैदल चला रहा है कोई लेड क्या रहा है और नपी मंदा के कैमरा पर सेम्राकेश नेगी के साथ यतिन शर्मा आयोद्ध्या निज्जेट इन इंडिया